फर्स्ट क्वेश्चन है, सुनने और लिखने की कुशलता का आकलन करने का सबसे अच्छा तरीका। सुनने और लिखने का मतलब है सुनना भी और लिखना भी दोनों ही चीजें शामिल हैं, तो अगर आपको ये स्किल दोनों ही डेवलप करनी है तो क्या करेंगे आप? कविता सुनकर प्रश्नों के उत्तर लिखना, सुनी गई कहानी को अपने शब्दों में लिखना, सुनी गई कहानी को शब्दशः लिखना, या फिर कविता सुनना और शब्दशः लिखना। आंसर क्या है इसका? बी, सुनी गई कहानी को अपने शब्दों में लिखना। जितने भी लोग बी दे रहे हैं, बिल्कुल सिंपल बात है। बच्चे की इसमें नेचुरल एबिलिटी एक तो सामने आएगी, अभिव्यक्ति जो है वो उसकी नेचुरल होगी, रियल होगी, ओरिजिनल थॉट होगा, क्योंकि जो उसने कहानी सुनी उसको वो अपने शब्दों में लिखेगा। तो सुनना भी विकसित होगा कि वो ध्यान से सुन करके समझ पाए। सुनना कौशल यानी लिसनिंग स्किल भी अच्छी हुई और राइटिंग भी, क्योंकि अपने शब्दों में लिखेगा तो कुछ अपने विचार ओरिजिनल लेकर के आएगा, या एक कहने का तरीका अपना आएगा, एक स्टाइल, एक शैली तो बनेगी एटलीस्ट। तो बी आंसर इसलिए सही है। सिर्फ उत्तर देने से किसी का भी ऐसा नहीं है कि बहुत अच्छा विकास हो जाए। शब्दशः लिखना तो फिर अपने आप का जो उसके राइटिंग है वो उतनी बेहतर नहीं हो पाएगी। लिसनिंग तो मान सकते हैं, चलो ठीक है, शब्द शह सुन लिया और उसको याद रख लिया और फिर कह लिया, ठीक। तो शब्दशः जो है वो आपका मेन काम रोट लर्निंग नहीं है कि बिल्कुल एज इट इज आप उतारते जाएं। कविता सुनना और शब्दशः लिखना, फिर से वही बात हो गई, शब्दशः मतलब रोबोट थोड़ा ना है बच्चा, ठीक है। तो हम एक्सप्रेशन पे ध्यान देते हैं ओन लैंग्वेज में, बिल्कुल बी ऑप्शन इसका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर टू पर चलेंगे। हिंदी भाषा में आकलन का उद्देश्य नहीं है। हिंदी भाषा में आकलन का उद्देश्य यानी कि जो हिंदी लैंग्वेज है आपकी, वहां असेसमेंट का एक ऑब्जेक्टिव नहीं है। Which one of the following is not an option of, या फिर नॉट अ वे ऑफ। हाँ भाई, थोड़ी थोड़ी समस्या आती रहेगी आप लोगों को, मैं बीच में दिखती रहूंगी। कल एक टेबल इधर लगाएंगे। हाँ, तो हिंदी भाषा में आकलन का उद्देश्य क्या नहीं है? पहला ऑप्शन है हिंदी भाषा सीखने के संदर्भ में प्रत्येक बच्चे की विशेष आवश्यकता की पहचान करना, मतलब जो लैंग्वेज आप सीखने के कॉन्टेक्स्ट में बच्चे की जो विशेष आवश्यकता है, जो उसकी स्पेशल नीड है, वो आप पहचानेंगे। भाषा सीखने सिखाने की प्रक्रिया को उन्नत बनाना, बच्चों की भाषागत त्रुटियों की ही पहचान करना, या फिर बच्चों की भाषा प्रगति को अभिभावकों और अन्य शिक्षकों को बताना। अब आपने जिन्होंने भी यहाँ मिस किया है उन्होंने नहीं नहीं पढ़ा, और जिन्होंने नहीं नहीं पढ़ा उन्होंने बी आंसर दिया है, किसी ने ए दिया है। आंसर जो है वो सी होगा, बच्चों की भाषागत त्रुटियों की पहचान करना या भाषागत त्रुटियों की ही पहचान करना, मतलब सिर्फ गलतियां ही निकालना। ये उद्देश्य किसी भी आकलन का नहीं हो सकता। आपकी आगे लर्निंग को कैसे बेहतर कराना है, फीडबैक मिल जाए आपको, बच्चा कैसे सीखता है, कहाँ कमी है, आगे कैसे बेहतर कराएंगे, ये सब चीजें उद्देश्य होते हैं। लेकिन ये उद्देश्य नहीं होता कि सिर्फ और सिर्फ कमी निकालना, ठीक है। तो ये सी ऑप्शन इसका सिंपल सही आंसर हुआ। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री पर। आपके विचार से प्राथमिक स्तर पर उत्कृष्ट लेखन का उदाहरण है, मतलब आप प्राइमरी लेवल पर एक बेहतर अच्छा लेखन, जो राइटिंग स्किल है वो बेहतर है, किसके कारण? पहला मतलब उदाहरण कौन सा एक सही होगा, एग्जाम्पल इस बात का कौन सा सही होगा। पहला ऑप्शन है मेरे सपनों का भारत विषय पर अनुच्छेद लिखें, यानी एक पैराग्राफ लिखें अनामिका।
पैराग्राफ लिखें किस पर? मेरे सपनों के भारत पर, है ना, माय ड्रीम इंडिया जो भी कहें आप। पाठ्य पुस्तक से इतर कठिन शब्दों का श्रुत लेखन, जो पाठ्य पुस्तक है उसके अलावा किसी और आप एक चैप्टर के बारे में श्रुत लेख, यानी कि वही जो इमला कहते थे हम, यानी कि डिक्टेशन कराएँ, या फिर किसी आँखों देखी घटना का लिखित वर्णन करना, या डी ऑप्शन छुट्टियाँ कैसे मनाई, इस विषय पर अनुच्छेद लिखना। बात हो रही है उत्कृष्ट लेखन की, मतलब बेहतर लेखन। आंसर कौन सा होगा? सी ऑप्शन, किसी आँखों देखी घटना का लिखित वर्णन करना। अब इससे क्या होगा, एक फॉर्म जो है उसकी रिपोर्ट करना उसको कह लीजिए, या फिर एक रिकॉर्ड करना, जो चीजें उसने देखी उनको वो एक स्टैंडर्ड लैंग्वेज में डाल पाएगा, अपनी ओरिजिनल भाषा का वो इस्तेमाल कर पाएगा, ओरिजिनल थॉट का वो इस्तेमाल कर पाएगा। तो जो आंसर है वो यहाँ सी ऑप्शन बेहतर हुआ। भाषा सीखने के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? मतलब कि which one of the following is right about language learning या लिंग्विस्टिक डेवलपमेंट, बताएँ एक बार। ट्रू की बात है यहाँ पर। पहला ऑप्शन है बच्चों में बच्चों में भाषा अर्जित करने की जन्मजात क्षमता नहीं होती, या फिर बच्चे विद्यालय आकर ही भाषा सीखते हैं, या फिर बच्चे विभिन्न संचार माध्यमों से ही भाषा सीखते हैं, या फिर बच्चों में भाषा अर्जित करने की जन्मजात क्षमता होती है। बताएँ एक बार। <clears throat> बहुत बढ़िया, डी मतलब बच्चों में भाषा अर्जित करने की जन्मजात क्षमता होती है। ये बात कौन कहेंगे? चॉम्स्की कहेंगे इस बात को। नॉम चॉम्स्की इस बात को कहते हैं कि मानव शिशु में जन्म से ही क्षमता है भाषा को सीखने की, भाषा लेकर के पैदा नहीं होता, वो सीख सकता है, बट हाँ कुछ ग्रामर के रूल्स जनरेटिव होते हैं उसके ब्रेन में जिनको वो जनरेट कर सकता है। फिफ्थ क्वेश्चन कहता है डिस्ग्राफिया से प्रभावित बच्चों को मुख्य रूप से डैश में कठिनाई होती है, मतलब जिनको डिस्ग्राफिया होगा उनको किस चीज में कठिनाई होगी, बताएँ एक बार। डिस्ग्राफिया को हिंदी में भी डिस्ग्राफिया ही कहेंगे, हिंदी में भी, इंग्लिश में भी डिस्ग्राफिया ही कहेंगे। पहला ऑप्शन है बोलने में, दूसरा है पढ़ने में, तीसरा है लिखने में, एंड लास्ट वन इज सुनने में। सी मतलब लिखने से रिलेटेड। ग्राफ आपको याद रखना है, जहाँ बात ग्राफ की आ गई, जो आप ग्राफ पेपर आपको मिलता भी था उससे याद रख लेना, लिखने से रिलेटेड होगी जब बात ग्राफ की आए, ग्राफ की आए यानी, ठीक है। डिसलेक्सिया क्या है, वो पठन संबंधी विकार है, ये लेखन संबंधी विकार है। लिखने में बच्चों को टेढ़ी मेढ़ी राइटिंग उसकी खराब हो सकती है, मतलब खराब मीन्स ऐसा नहीं, मतलब आप पढ़ने योग्य भी नहीं है वो, इतनी हालत खराब है, ठीक। तो ये पठन संबंधी विकार है। डिस्कैलकुलिया मैथमेटिकल यानी कि गणन संबंधी विकार होता है। ये तीन विकार सबसे ज्यादा पूछे जाते हैं सीटेट में। अफेजिया जो पीएच जहां आ जाए मतलब साउंड से रिलेटेड है तो वो बोलने से रिलेटेड होगा, है ना। तो ये बेसिक बेसिक सी चीजें हैं जिनको आप ध्यान में रखेंगे। तो प्राथमिक स्तर की हिंदी भाषा की पाठ्य पुस्तक में आप किसे सर्वाधिक महत्वपूर्ण मानेंगे? मतलब प्राथमिक स्तर की जो हिंदी भाषा की लैंग्वेज की आपकी बुक है प्राइमरी लेवल की, आप किसको इंपॉर्टेंट मानेंगे, किस एक पॉइंट को? पहला है नैतिक मूल्यों वाली कहानी कविताएँ, दूसरा है बहुतायत में दिए गए अभ्यास कार्य, मतलब बहुत ज़्यादा आपने एक्सटेम्पोरी क्या दिए हैं, बहुत सारे प्रैक्टिस क्वेश्चंस दिए हैं, हिंदी भाषा को विविध रूप देने वाली रचनाएँ या बहुत प्रसिद्ध लेखकों की प्रसिद्ध रचनाएँ। आंसर क्या है? सी है, हिंदी भाषा को विविध रूप देने वाली रचनाएँ, मतलब जो वैविध्यपूर्ण भाषा शैली जिसमें इस्तेमाल की गई हो या अलग-अलग चीज़ों पर, मतलब सिर्फ ऐसा तो नहीं ना सिर्फ कविताएँ ही हैं, कविताएँ भी हैं, कहीं आपको दोहे मिलेंगे, कहीं कुछ छंद मिलेगा, कहीं आपको आ, कोई एक एकांकी मिलेगी जो वन एक्ट प्ले होते हैं, कोई स्टोरी मिलेगी। इस तरीके से कितनी सारी रचनाओं के रूप हैं। अगर हम बात करें तो विविध रूप देने वाली अलग-अलग कॉन्टेक्स्ट में यूज़ की गई हो रचनाएं, वो सबसे बेहतर है, क्योंकि बच्चा बहुत तरह के एक लिटरेचर से वाकिफ होगा या अलग-अलग लिखने के तरीकों से वाकिफ होगा। तो सी आंसर इसका सिंपल और सरल है। बहुभाषिक कक्षा में बच्चों की भाषाएं, मतलब मल्टीलिंगुअल जो क्लासरूम है उसमें बच्चों की जो भाषाएं हैं वो कैसी होंगी। पहला है शिक्षक के लिए बेहद जटिल चुनौती है, आकलन की प्रक्रिया को बाधित करती है, भाषा सीखने की प्रक्रिया को बाधित करती है या संसाधन के रूप में कार्य कर सकती है। एज अ रिसोर्स, बिल्कुल मल्टीलिंगुअलिज्म, एक क्लास में बहुत सारी भाषाएं बोलने वाले बच्चे हैं तो वो एक एसेट है, एक रिसोर्स है, एक संसाधन है। ये क्वेश्चन फिक्स है आपका, ये नंबर कितने सारे नंबर हैं जो फिक्स ही है, वो टॉपिक हर बार पूछे जाते हैं। बहुभाषिक भाषिता ऐसा कोई भी पेपर नहीं मिलेगा जहां आज तक ना पूछी हो। तो आंसर क्या होगा? भाषा सीखने की प्रक्रिया के रूप में जो है संसाधन का काम करेंगे, यानी एक रिसोर्स है, एक कुछ वर्ड्स का वो बच्चे एक दूसरे से बहुत सारे वर्ड्स सीखते भी हैं, अपनी बात को कहने में उस भाषा का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, इनपुट ले सकते हैं। तो ये बेसिक बेसिक चीज़ें हैं। बच्चे बोलचाल की भाषा का अनुभव लेकर विद्यालय आते हैं, इसका निहितार्थ है कि मतलब मान लीजिए अगर पाँच साल का बच्चा पहली क्लास में जाएगा तो वो क्या है, भाषा तो उसको बोलनी आती होगी, क्योंकि आपको पता है अर्ली चाइल्डहुड में वो एटलीस्ट दो तीन साल के बाद तो वो भाषा बोलना ठीक ठाक शुरू कर देता है, ढाई साल के बाद तो टेलीग्राफिक स्पीच ही आ जाती है। तो उस केस में तो बच्चे भाषा बोलना तो जानते हैं, वो अपनी मदर टंग में बात तो कर ही लेते हैं ना, आपको स्कूल आने से पहले वो अपने आप को एक्सप्रेस कर पाते हैं, ठीक। तो इसका आप क्या कहेंगे, बोलचाल की भाषा का जो अनुभव लेकर के आ रहे हैं उसको आप कैसे देखते हैं? बच्चों की बोलचाल की भाषा को सुधारा जाए, बच्चों के भाषाई अनुभवों का उचित प्रयोग किया जाए, बच्चों के भाषाई अनुभवों को कक्षा के बाहर रखा जाए या बच्चों को बोलचाल की भाषा न सिखाई जाए। अब हम एक बात सिंपली जानते हैं कि क्या है, जो भी बच्चा लेके आए वो एक रिसोर्स है, एक संसाधन है, उसका आप उपयोग करेंगे। Something is better than nothing ना, अगर नींव है तो कुछ तो है एटलीस्ट, उसके ऊपर आगे बनाएंगे बिल्डिंग, ठीक। तो बच्चों के भाषाई अनुभवों का उचित प्रयोग करते हैं आप, उनको यूटिलाइज करते हैं, जो भी वो अनुभव लैंग्वेज के लेकर के आए उसी भाषा में आप उनको एक्सप्रेस करने के लिए कह सकते हैं। बाकी तो आप धीरे धीरे उनको स्टैंडर्ड लैंग्वेज सिखा सकते हैं, बट जब वो आ रहे हैं स्कूल में तो एटलीस्ट खुद को एक्सप्रेस करें, अभिव्यक्त करें। भाषा सीखने सिखाने में आप किसे सबसे अधिक महत्वपूर्ण मानते हैं, मतलब which one of the following is most important in the process of language development. तो पहला ऑप्शन है सामाजिक अंतःक्रिया को, फिर है दृश्य सामग्री, दृश्य श्रव्य सामग्री यानी ऑडियो विजुअल एड्स, फिर है बाल साहित्य and last one is your संज्ञानात्मक विकास।
चार ऑप्शंस हैं, इनमें से कोई एक ही बेस्ट हो सकता है और बेस्ट जो है वो एक होगा कोई। सामाजिक अंतःक्रिया, बहुत गलतियां आप लोग कर रहे हैं। ये तो देखिए कि प्रयोजन क्या है, मतलब किस काम के लिए हम किस चीज़ को यूज़ कर रहे हैं। अगर भाषा सीखने सिखाने की बात करें तो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण सोशल इंटरेक्शन है। सामाजिक अन्योन्य क्रिया से सबसे तेज़ी से बच्चा भाषा सीखता है। ऐसा थोड़े कि आपको ऑडियो विजुअल एड्स दिए गए थे तब जाकर के आप बोलना शुरू कर पाए थे, या फिर बाल साहित्य मिल गया था, या संज्ञानात्मक विकास हुआ था धीरे धीरे। इन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सोशल इंटरेक्शन। जितना ज़्यादा वो इंटरेक्ट इंटरेक्शन में आता है, आप बच्चों से बोलना शुरू करते हैं, वो धीरे धीरे एक एक वर्ड बैबल करना शुरू कर देता है। तो सोशल इंटरेक्शन एक सबसे अच्छा माध्यम है। वाइगोत्स्की भी इसी बात को सपोर्ट करेंगे, ठीक है। तो ए ऑप्शन बेस्ट है इन चार में से, और जो बेस्ट है वही एक नंबर दिलाएगा आपको। हिंदी भाषा शिक्षक का यह प्रयास होना चाहिए कि वे बच्चों की मातृभाषा के स्थान पर हिंदी भाषा को ही कक्षा में स्थान दें, यानी उनकी मदर टंग का इस्तेमाल ना कराएं, या फिर बच्चों द्वारा मानक भाषा का ही प्रयोग, मानक भाषा होती है स्टैंडर्ड लैंग्वेज, और बच्चों को शिक्षाप्रद बाल साहित्य पढ़ने के भरपूर अवसर देंगे आप, या फिर बच्चों की भाषा संबंधी सहज रचना शक्ति को बढ़ाने अवसर दें। आंसर डी है, ठीक, बिल्कुल। देखो बात यहाँ पर है कि हिंदी भाषा शिक्षक का यह प्रयास होना चाहिए कि बच्चों की भाषा संबंधी सहज रचना शक्ति को बढ़ाने के अवसर दे। मतलब सहज, ये वर्ड बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपकी लैंग्वेज में। बच्चे की जो सहज रचना है, जो उसकी इंट्यूटिव एक आ, लिखने की या बोलने की जो उसकी एबिलिटी है, उसको आप सबसे पहले अवसर दें। अगर उसको एक्सेप्टेंस फील नहीं हुई क्लासरूम में तो वो एक्सप्रेस नहीं करेगा अपने आप को, और एक्सप्रेस नहीं करेगा या इंटरेक्ट नहीं करेगा तो भाषा नहीं सीखी जा सकती। ये मैथ्स नहीं है कि चुपचाप लिख लिया जो लिखवा दिया गया, ठीक है। तो इस केस में जो आंसर है वो डी बेस्ट है इन सभी से। मानक भाषा तो सीख ही जाएगा आज नहीं तो कल, लेकिन एटलीस्ट शुरू तो करे जो उसकी सहज भावना है, उसने कुछ सुना घर पर या अपना कोई एक्सपीरियंस बताए वो, तो ये सारी चीजें आ जाती हैं। बिल्कुल दीपा, ठीक है सब। और बच्चों को शिक्षाप्रद बाल साहित्य पढ़ने के भरपूर अवसर दें, देंगे आप ऑब्वियसली धीरे धीरे देंगे ही और आगे कराएंगे आप, लेकिन बेस्ट ऑप्शन क्या है जहां उनकी सहज अभिव्यक्ति को मौका दिया जाए, ठीक है बात। तो ये एक बेसिक बात हुई। और आउट ऑफ टेन आपने कितने ठीक किए, आई I mean mean, कितने तीर सही लगे आपके, बताएं एक बार।